नमस्कार दोस्तों, plumbing की सीरीज में आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आ गए हैं जिसमें हम बात करेंगे ट्रैप के बारे में। दोस्तों, ट्रैप plumbing का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। इससे पहले की वीडियोस में हमने आपको बताया कि plumbing में कितने प्रकार के पाइप्स होते हैं, plumbing में कितने प्रकार की fittings होती हैं, शेड्यूल 40, शेड्यूल 80, SDR 11 सभी के बारे में हमने डिटेल्ड वीडियो बनाई हुई है। वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो वहां पर जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे कि P trap, S trap, nahani trap, gully trap, ये इतनी सारी ट्रैप का क्या काम होता है plumbing में, कौन-कौन सी ट्रैप को कहां पर यूज किया जाता है और ट्रैप लगाने का हमें क्या फ़ायदा होता है। दोस्तों, plumbing में जो मुख्यतः ट्रैप यूज होती हैं वो होती हैं P trap, S trap, nahani trap, gully trap और bottle trap. तो सारी की सारी ट्रैप्स का एक ही काम होता है, बैड फ्यूम्स को हमारे किचन या टॉयलेट में आने से रोकना। तो हमारे टॉयलेट के फिक्सचर होते हैं जैसे कि W C, wash basin, sink, urinal, वो हमारे वेस्ट और सीवर की लाइनों से जाकर कनेक्ट होते हैं। और जो हमारी वेस्ट और सीवर की लाइंस होती हैं उनमें बैड फ्यूम्स और हानिकारक गैसेस जैसे कि नाइट्रोजन और अमोनिया क्रिएट होती हैं। ये गैसेस पाइप के थ्रू ट्रेवल होकर हमारे किचन या टॉयलेट में आ सकती हैं और वहाँ पर आने की वजह से ये हमें नुकसान पहुँचा सकती हैं। तो दोस्तों, हम अपने फिक्सचर और इन लाइंस के बीच में लगाते हैं ट्रैप। ट्रैप में जो है वाटर का एक सील क्रिएट हो जाता है। ये वाटर क्या काम करता है कि इस साइड के जितने भी हमारे चैम्बर हैं या लाइंस हैं उनमें जो भी बैड फ्यूम्स और गैसेस क्रिएट हो रही हैं उनको किचन या टॉयलेट तक ट्रैवल नहीं होने देता। तो अब एक एक करके आपको सारे ट्रैप्स के बारे में समझाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं p trap. p trap को p trap इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसकी जो शेप होती है वो अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर पी के जैसी होती है। जो हमारी वॉल माउंटेड डब्ल्यूसी होती है उनमें p trap इनबिल्ट लगा हुआ होता है। वॉल माउंटेड डब्ल्यूसी को वॉल पर फिक्स किया जाता है और इसका जो कलेक्शन पॉइंट होता है वो भी वॉल से ही लिया जाता है। इसके अलावा टॉयलेट और किचन के जितने भी वेस्ट पाइप होते हैं उनको वेस्ट लाइन से जोड़ने से पहले सीलिंग के नीचे p trap का यूज किया जाता है ताकि वेस्ट लाइन की बदबू हमारे किचन और टॉयलेट में ट्रैवल ना कर सके। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं s trap के बारे में। जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, इसकी शेप अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर एस के जैसी होती है। जितने भी फ्लोर माउंटेड डब्ल्यूसी होते हैं उनका कलेक्शन पॉइंट फ्लोर के थ्रू होता है और फ्लोर पे पानी को डाइवर्ट करने के लिए फ्लोर माउंटेड डब्ल्यूसी में s trap इनबिल्ट लगा हुआ होता है। तो इसके बाद आता है bottle trap. जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, इसका शेप बोतल के जैसा होता है। इसकी गहराई p trap और s trap से ज़्यादा होती है। bottle trap का इस्तेमाल टॉयलेट के वॉश बेसिन या किचन के सिंक में किया जाता है। जो भी हमारे सिंक और वॉश बेसिन होते हैं उनमें कुछ सॉलिड पार्टिकल जैसे कि किचन वेस्ट वगैरह ट्रेवल कर जाते हैं और उनको हमें रेगुलरली क्लीन करना पड़ता है, नहीं तो वो हमारी लाइंस को चोक कर सकते हैं। इसलिए वहाँ पर bottle trap का यूज़ किया जाता है। bottle trap को नीचे से ओपन करके उसको आसानी से क्लीन किया जा सकता है। दोस्तों, इसके बाद आता है nahani trap. Nahani trap का इस्तेमाल फ्लोर ड्रेनेज में किया जाता है। जब आप अपने फ्लोर एरिया के ड्रेन को वेस्ट की लाइन से जोड़ते हैं तो वहाँ पर आपके पास इतना मार्जिन नहीं होता कि आप वहाँ पर p trap लगा सकें। अगर आप काम सीलिंग के अंडर करा रहे हैं तो p trap लगाया जा सकता है। अगर आप सीलिंग के ऊपर वर्क करा रहे हैं तो वहाँ पर आपको nahani trap का यूज़ करना पड़ेगा। दोस्तों, इसके बाद आता है gully trap. जब किसी बिल्डिंग की वेस्ट की लाइनों को नीचे सीवर की लाइन में जाके कनेक्ट किया जाता है तो एक्सटर्नल एरिया में gully trap का इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि बिल्डिंग से वेस्ट और सोयल की दो अलग-अलग लाइनें निकलती हैं, लेकिन जब वो लाइनें एक्सटर्नल एरिया में पहुंचती हैं तो वहां पर वो सीवर के चैम्बर में जाकर कनेक्ट हो जाती हैं। सीवर के चैम्बर से निकलने वाली फ्यूम्स और गैसेस हमारे किचन वगैरह में ट्रेवल ना करें, इसलिए वहां पर gully trap का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ट्रैप के इस्तेमाल में सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि ट्रैप कभी भी आपका पानी से खाली नहीं होना चाहिए। अगर हम अपने एरिया को जैसे टॉयलेट या किचन को रेगुलरली इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो ट्रैप में भरा पानी ड्राई हो सकता है, जिसकी वजह से सारी की सारी फ्यूम्स हमारे किचन और टॉयलेट में ट्रेवल कर जाएंगी। इसलिए रेगुलर बेसिस पर किचन और टॉयलेट के पानी को हमें यूज़ करते रहना चाहिए ताकि ट्रैप्स में पानी भरा रहे। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि हम MEP से जुड़ी वीडियोज इस चैनल पर हमेशा ही लेकर आते रहते हैं।